नमस्कार कोरोना के खिलाब देश आज फिर एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़ रहा है कुछ सब्ता पहले तक स्थित्या संब्ली हुई थी और फिर एक कोरोना की दूसरी बेव तुफान बनकर आ गई जो पीडा आपने सही है जो पीडा आप सह रहे हैं उसका मुझे पूरा एसास है जिन लोगों ने बीते दिनों में अपनों को खोया है मैं सभी देश वाच्चों के तरफ से उनके प्रती संबेदनाई व्यक्त करता हूं परिवार के एक सदस्य के रूप में मैं आपके दुख में शामिल हूं चुनोती बड़ी है लेकिन हमें मिलकर अपने संकल्प अपने होसले और तैयारी के साथ इसको पार करना है साथियों अपनी बात को विस्तार देने से पहले मैं देश के सभी डॉक्टरों मेडिकल स्टाप पैरा मेडिकल स्टाप हमारे सभी सभाई कर्मचारी भाई बहन हमारे एंबूलेंस के ड्राइवर्स हमारे सुरक्षाबल पुलिस कर्मी सभी की सराना करूंगा आपने कोरोना की पहली वेव में भी अपना जीवन दाव पर लगाकर लोगों को बचाया था आज आप फिर इस संकट में अपने परिवार अपने सूख अपनी चिंता छोड़कर दूसरों का जीवन बचाने में दिन रात जुटे हुए हैं साथियों हमारे सास्त्रों में कहा गया है ताज्यम न धैर्यम विदुरेपिकाले अर्थात कठीन से कठीन समय में भी हमें धैर्य नहीं खोना चाहिए किसी भी परिष्टीती से निपड़ने के लिए हम सही निड़े लें सही दिशा में प्रहास करें तब ही हम विजय हासिल कर सकते हैं इसी मंत्र को सामने रखकर आज देश दिन रात काम कर रहा है बीते कुछ दिनों में जो फैसले लिये गए हैं जो कदम उठाए गए हैं वो स्थिती को तेजी से सुधारेंगे इस बार कोरोना संकट में देश के अनेक हिस्से में ऑक्सिजन की डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ी है इस विशे पर तेजी से और पूरी संवेदन सिल्टा के साथ काम किया जा रहा है केंद्र सरकार राज्य सरकारें प्राइवेट सेक्टर सभी की पूरी कोशिश है कि हर जरूरत मन को ऑक्सिजन मिले ऑक्सिजन प्रोडक्शन और सप्लाई को बढ़ाने के लिए भी कई स्तरों पर उपाई किये जा रहे हैं राज्यों में नए ऐक्सिजन प्लांट्स हो एक लाग नए सिलिंडर पहुंचाने हो और जोगी इकाईयों में इस्तिमाल हो रही ऑक्सिजन का मेडिकल इस्तिमाल हो ऑक्सिजन रेल हो हर प्रयास किया जा रहा है साथियों इस बार जैसे ही कोरोना के केस बड़े देश के फार्मा सेक्टर ने दवाईयों का उत्पादन और बढ़ा दिया है आज जनवरी फर्वरी की तुलना में देश में कई गुना ज्यादा दवाईयों का प्रोडक्शन हो रहा है इसे अभी और तेज किया जा रहा है कल भी मेरी देश की फार्मा इंडस्ट्री के बड़े जो प्रमुक्र लोग हैं उसके जो एक्षपर्ट लोग हैं उनसे बहुत लंबी चर्चा हुई है प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए हर तरीके से दवाई कंपनियां की मदद ली जा रही हैं हम सौगपाग्य साली हैं कि हमारे देश के पास इतना बड़ा मजबूत फार्मा सेक्टर है जो बहुत अच्छी और तेजी से दवाईया बनाता है इसके साथ ही अस्पतालों में बेड की संख्या को बढ़ाने का भी काम तेजी से चल रहा है कुछ शहरों में ज्यादा डिमांड को देखते हुए विशेश और विशाल कोविर होस्पिटल बनाए जा रहे हैं सात्यों पिछले वर्ष जब देश ने कोरोना के कुछ ही मरीज सामने आये थे उसी समय भारत में कोरोना वाइरस के खिलाब प्रभावी वैक्सिन के लिए काम शुरू कर दिया था हमारे वैज्ञानिकों ने दीन रात एक करके बहुत कम समय में देश वाच्चों के लिए वैक्सिन्स विक्षित की हैं आज दुनिया की सबसे सब्सक्राइब भारत में हैं भारत की कोल्ड चेन व्यवस्ता के अनुकुल वैक्सिन हमारे पास हैं इस प्रयास में हमारे प्राइवेट सेक्टर ने इनोवेशन और एंटरप्राइज की भावना का बहतरीन प्रोदर्शन किया है वेक्सिन की एप्रूबल्स और रेगुलेटरी प्रोसेस को फास्ट ट्रेक पर रखने के साथ ही सब भी साइन्टिफिक और रेगुलेटरी मदद को बढ़ाया गया है यह एक टीम एफट है जिसके कारण हमारा भारत दो मेड इन इंडिया वैक्शिन के साथ दुनिया का सबसे बड़ा टीका करण अभियान शुरू कर पाया टीका करण के पहले चरण से ही गती के साथ ही इस बात पर जोर दिया गया कि जादा से जादा छेत्रों तक जरुरत मन लोगों तक वैक्शिन पहुँचे दुनिया में सबसे तेजी से भारत में पहले दस करोड फिर ग्यारा करोड और बारा करोड वैक्शिन डोस दिये गए आज कोरोना से इस लड़ाई में हमें हौसला मिलता है कि हमारे हेल्थ केर वर्कर्स फ्रंट लाइन कोरोना वॉर्यर्स और सीनियर स्टिजन्स के एक बड़े हिस्से को वैक्शिन का लाब मिल चुका है साथियों कल ही वैक्शिन को लेकर हुए एक और अहम फैसला भी हमने किया है एक मई के बाद से अठारा वर्स की उपर के किसी भी व्यक्ति को वैक्शिनेट किया जा सकेगा अब भारत में जो वैक्शिन बनेगी उसका आधा हिस्सा सीधे राज्यों और अस्पतालों को भी मिलेगा इस बीच गरीबों, बुजर्गों, निबने मद्यमबर के लोग, मद्यमबर के लोग 45 वर्स की आयू के उपर के व्यक्तियों के लिए केंद्र सरकार का जो वैक्शिन कारेकम चल रहा है वो भी उतनी ही तेजी से जारी रहेगा पहले की तरह ही सरकारी अस्पतालों में मुप्त वैक्शिन मिलती रहेगी जिसका फाइदा जैसा मैंने कहा हमारे गरीब परिवार हो हमारे मद्यमबर, निम्मद्यमबर के परिवार हो वो उनका लाब उठा सकेंगे साथियों, हम सभी का प्रयास जीवन बचाने के लिए है और जीवन बचाने के लिए तो है ही प्रयासे भी यह है कि आर्थिक गतिविधिया और आजिविका कम से कम प्रभावितो प्रयास का तरीका यही रखा जाए वैक्सिनेशन को अठारा वर्ष की आईविक के उपर के लोगों के लिए ओपन करने से शहरों में जो हमारे वर्क फोर्स है उसे तेजी से वैक्सिन उपलब्द होगी राज्यों और केंद्र सरकारे के प्रयासों से स्रमीकों को भी तेजी से वैक्सिन मिले लगेगी यह जा यह से एक्सिन उपलब्द वैक्सिन मिले लिए वाम